हे गाइस, कैसे हो आप सब? I hope सब बढ़िया ही होंगे। So guys welcome to my channel youth iconic. So guys अभी हाल ही में यामाहा ने अपनी दो बाइक लॉन्च की, F Z two five B S six और F Z S two five B S six. अब काफ़ी ज़्यादा लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि इन दोनों बाइक्स में से आपको लेनी कौन सी चाहिए, दोनों में से बेस्ट ऑप्शन आपके लिए कौन सा होगा। सो गाइस उनके लिए ये वीडियो है। सो वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। जो बंदा चैनल पर नया आया है, तुम्हारा भाई ऐसी अच्छे कंटेंट बनाता रहता है। सो वीडियो को जल्दी से शुरू कर लेते हैं बिना देरी किए हुए। सो गाइज एफ जी एस और एफ जी टू फाइव में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं देखने को मिलता, कुछ नॉर्मल चेंजेस देखने को मिलते हैं। जैसे हम फ्रंट में देख लेते हैं, फ्रंट में आपको जो वाइजर देखने को मिलता है, फ्रंट में जो वाइजर एफ जी में देखने को मिलता है वो आपको एफ जी टू फाइव में नॉर्मल देखने को मिलता है। बट हाँ, वहीं अगर मैं F G S two five की बात करूँ तो उसमें आपको एक लॉन्ग, थोड़ा लंबा सा वाइजर, फ्रंट वाइजर देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर सा लगता है देखने में फ्रंट से बाइक में। अब काफ़ी ज़्यादा लोगों का यहाँ पे सवाल होगा कि भाई क्या हम F Z two five B S six में भी ये लगवा सकते हैं? सो, उन लोगों के लिए आंसर है हाँ जी हाँ, बिल्कुल आप लगवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप कंपनी वालों से बात करके उसको लगवा सकते हो। सेकंड चीज़ की बात करूँ, यहाँ पे F G, F G five two five की बैजिंग देखने को आपको मिल जाएगी विद ग्रीन कलर, और यहाँ पर आपको ये एफ जी टू फाइव की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। फ़र्क इतना है कि उसमें आपको एफ जेड एस देखने को मिलता है, यहाँ पे इसमें आपको एफ जी टू फाइव देखने को मिल जाता है। बाकी अगर हम इसके लुक्स की बात करें, दोनों लुक बिल्कुल सिमिलर है। बात करें अब अगले चेंजेस की, तो गाइस दोनों में जो चेंजेस डिफरेंस आता है वो है इसके कलर्स का। आप जैसे कि देख सकते हो ये मेरे सामने ग्रीन कलर है जो कि काफ़ी मस्कुलर है और ब्रांड न्यू कलर है, ग्लोसी ग्रीन कलर है ये। और वहीं अगर मैं एफ जी की बात करूँ तो वो उसके अंदर आपको ग्लोसी ब्लू कलर देखने को मिलता है। दोनों ही कलर बहुत बढ़िया हैं और इसके अंदर आप अदर ऑप्शन भी ले सकते हैं, जैसे कि एफ जी के अंदर, एफ जी टू फाइव के अंदर आपको ब्लू और ब्लैक ये दो ऑप्शन ही अवेलेबल है सिर्फ। बट अगर मैं F G S two five की बात करूँ तो उसके अंदर आपको तीन से चार कलर देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि वीडियो में आप देख रहे हो, ये अभी मेरे सामने ग्लोसी ग्रीन और इसके अंदर एक और आता है, वो आता है आपका मैट ब्लू। मैट ब्लू के अलावा जो इसके अंदर कलर आता है दूसरा, वो आता है इसके अंदर वाइट। जी हाँ, वाइट का अभी रिव्यू चैनल पर मैं नहीं लेकर आया हूँ, but hope so as soon as possible उसका भी रिव्यू आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपको रिव्यू देखना है F G two, F G S two five B S six का, सो आप चैनल पर देख सकते हो, वीडियो पड़ी हुई है, मैंने पूरी डिटेल में वीडियो बनाई हुई है। सो गाइज ये था इसका तीसरा चेंजेस जो मैंने आपको बता दिया, एफ जी टू फाइव और F G S two five में क्या डिफरेंस है। अगर मैं पीछे की लुक्स की बात करूँ, बिल्कुल आपको सिमिलर लुक्स देखने को मिलती है, बट कहीं ना कहीं आपको अट्रैक्टिव करती है, अट्रैक्ट अपनी तरफ ज़्यादा करती है आपको F G S two five, because उसका जो कलर है, कलर ऑप्शन है वो भी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। साथ में उसके अंदर आपको हैंड गार्ड भी फ्रंट में आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे ही आपने अभी वीडियो में देख ही रहे हो, आपको इसके अंदर फ्रंट में हैंड गार्ड भी देखने को मिल जाते हैं, जो कि एक प्रोटेक्शन वाइज चीज़ है। बाकी आप यही सेम चीज़ अपनी एफ के अंदर भी लगवा सकते हैं कुछ एसेसरीज़ के। बात कर लेते हैं अब दोनों के यार प्राइजेस की, इन दोनों में प्राइजेस का कितना डिफरेंस आता है। जो गाइज यामाहा की एफ जी टू फाइव है उसके अंदर आपका जो एक्स शोरूम प्राइस आता है वो आता है एक लाख बावन हज़ार का, और जो F Z S two five का आता है प्राइस वो निकल कर आता है एक लाख सत्तावन हज़ार रुपये का। सो गाइस दोनों की प्राइस की बात करूँ मैं तो चार से पाँच हज़ार रुपये का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। चार से पाँच हज़ार के डिफरेंस में, चार से पाँच हज़ार के डिफरेंस में आपको कुछ एक्स्ट्रा एसेसरीज देखने को मिल जाती है। ज़्यादा चार्जेस नहीं कर रहे हैं, दोनों के इंजन बिल्कुल सिमिलर है, आपको कुछ भी चेंजेस नहीं देखने को मिलेंगे। बट बाइक्स के जो इसके अंदर आपको कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा देखने को मिलती है, जैसे फ्रंट वाइजर हो गया, प्लस हैंड गार्ड देखने को मिलता है इसके अंदर आपको। ये जो एसेसरीज है इसके अंदर फालतू देखने को मिलती है, प्लस पेंट स्ट्रक्चर जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है। सो इसके पाँच हज़ार कंपनी फालतू ले रही है आपसे। बट अगर आप चाहो, आपको ब्लू कलर पसंद है या आपको डार्क डार्क ग्लोसी ब्लैक पसंद है, तो आप एफ जी में भी ये एसेसरीज लगवा सकते हैं। ऐसी कोई पाबंदी नहीं है कि आप कुछ भी नहीं लगवा सकते। सो गाइज I hope आप दोनों को आप, आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि इन दोनों बाइक्स में आपको कौन सी कंसीडर करनी चाहिए, कौन सी आपके लिए बेस्ट रहेगी। दोनों में बिल्कुल सेम चीज़ें देखने को मिलती हैं। जो चेंजेस थे वो मैंने आपको बता दिए, बस ये दो तीन चेंजेस के अलावा और इसके अंदर कुछ भी चेंजेस नहीं देखने को मिलते। अब आप मुझे कमेंट करके नीचे बताइए कि यामाहा वर्थ है F Z S two five B S six के अंदर जो आपको एसेसरीज देखने को मिलती है, या आप एफ जी टू फाइव के अंदर ही वो सेम एसेसरीज लगवाना पसंद करेंगे। कमेंट में आप मुझे एक बार बताइए, और आपको वीडियो कैसी लगी एक बार ये भी बता दीजिएगा कमेंट में। I hope I आप लोगों को वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी।
सो गाइज मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। Keep watching and keep subscribe my channel.